नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत एक और नई वीडियो में जो कि आपके चैनल एक ही लक्ष्य पर लेकर आया हूं। दोस्तों, इस वीडियो में जो है आपके लिए बहुत ही बड़ा अपडेट है जो कि आपके CRPF exam, CRPF के अंदर यानी CRPF डिपार्टमेंट के अंदर एक सरकारी नौकरी यानी कि govt job के लिए ये नोटिफिकेशन है जो कि अब ऑफिशियली वेबसाइट पर 15 मार्च को आ चुका है। दोस्तों, इस नोटिस के अंदर मैं सारा कुछ बताने वाला हूँ कि कितनी पोस्ट इस बार इस crpf के डिपार्टमेंट के अंदर जॉब निकले हैं जो कि बिल्कुल सरकारी और sarkari job है, government of india के अंदर जॉब है। दो-, दोस्तों, 9000 से भी ज़्यादा पोस्ट के ऊपर यहाँ पे जॉब निकली है। जैसा कि आपको दिखा दूँ, ये वेबसाइट है crpf की, जिस पे आपको देखने को मिल रहा है कि सेंट्रल रिजर्व police force, ये डिपार्टमेंट है सेंट crpf जिसे आप शॉर्ट में बोलते हैं, उसके अंदर पूरे 9000 से भी ज़्यादा पोस्ट के ऊपर जॉब निकले हैं। दोस्तों, इसमें आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं, क्या eligibility है, कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है, कितनी जो है age limit चाहिए, कितने जो है फॉर्म की फ़ीस होगी, कास्ट के लिए क्या क्या डिटेल है कि अगर आप एससी कैटेगरी से हैं तो आप किस किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जनरल कैटेगरी से हैं तो आप किस किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से OBC, OBC, NCL, CL यानी कि नॉन क्रीमी लेयर और बाकी ईडब्ल्यूएस जैसे कैंडिडेट, पीडब्ल्यूडी, पीडब्ल्यूबीडी यानी कि पर्सन विद डिसेबिलिटी वाले कैंडिडेट के लिए क्या क्या फैसिलिटी है। एग्जाम के लिए नोटिफिकेशन है, आपका एग्जाम होगा उसके दौरान जो है बाद में ये recruitment होगी। फाइनली ये एग्ज़ाम के बाद आपको इस एग्ज़ाम को देने के बाद ही फाइनली आप जो है इस पोस्ट, इस डिपार्टमेंट के अंदर जो crpf की police force की डिपार्टमेंट है जो कि central reserve force police force यानी कि आप समझ सकते हैं सेंट्रल government of india के अंदर आता है, जिसके अंदर बहुत सारे पोस्ट, कम से कम 9000 से भी ज़्यादा पोस्ट के ऊपर ये जॉब निकली है। बहुत बड़ा अपडेट है दोस्तों, वीडियो पूरा ध्यान से देखना, एक एक चीज़ जो है यहाँ पे कवर हो जाएगी, सारी की सारी नोटिफिकेशन से रिलेटेड है। आज से फॉर्म फिलिंग जो है वो 27 मार्च से चालू होने वाले हैं, यानी कि आप 27 मार्च से इस फॉर्म को भर सकेंगे। इसका नोटिफिकेशन अगर आपको देखना हो तो ये वेबसाइट पे भी आप देख पाएंगे आसानी से। जैसा कि मैं आपको बता दूं, ये वेबसाइट पे आपको एक recruitment का ऑप्शन मिलता है, वहां से आप इस चीज़ को जाकर देख सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा दूं, ये वो नोटिफिकेशन है, ये वेबसाइट पर ही आप देख सकते हैं कहीं से भी जाकर। दोस्तों, ये पूरा 50 पेज का जो है नोटिफिकेशन मैं पूरा का पूरा इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूँ। जैसा कि आपको बताऊँ, directorate general central police, central reserve police force के अंदर जो कि ईस्ट ब्लॉक में इनका जो है हेड ऑफिस है, आर के पुरम न्यू दिल्ली के अंदर इनका हेड ऑफिस है। Ministry of home and away affairs के अंदर ये जो है आता है। As advertisement notice recruitment for the post of constable technical and tradesmen, ये आपके टेक्निकल और ट्रेडमेंट्स के लिए जो है यहाँ पे crpf के अंदर जो है मेल और फीमेल दोनों के लिए जो है यहाँ पे वैकेंसी निकले हैं, पोस्ट निकले हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए मैं आपको बता दूं, ये 27 मार्च से जो है इसकी फॉर्म फिलिंग चालू होगी, यानी आप 27 मार्च से लेकर इन फॉर्म को भर सकते हैं 25 अप्रैल तक। पूरा वन मंथ का आपको समय दिया गया है। साथ में आप पेमेंट भी अपना 25 अप्रैल तक कर सकते हैं। लास्ट एडमिट कार्ड आपका 20 से 25 जून के बीच में आपका आ जाएगा। मैं आपको बता दूँ, ये जो एग्ज़ाम है आपका, इसके लिए आपका एग्ज़ाम होगा जो कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लेवल पे एग्ज़ाम है। इसके अंदर जो मतलब आपके मॉनिटर स्क्रीन पर, डिवाइस पर जो है ये एग्ज़ाम होगा, जो कि एक से लेके तेरह जून के बीच में ये एग्ज़ाम आपके होने वाले हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं आपको स्केड्यूल दिखा देता हूँ। ये पूरा स्केड्यूल आप यहाँ पे देख रहे होंगे, ये पूरा स्केड्यूल है। ये डेट आपको याद रखनी है, ये पूरी डेट, ये पूरी डेट आपको बताई हुई है। ये यही जो है आपकी मेन डेट है सारी, कि आपका 27 मार्च से पे जो फॉर्म फिलिंग है वो चालू है, 25 अप्रैल लास्ट डेट है, यानी पूरा वन मंथ का समय है। 9000 से ज़्यादा वैकेंसी है, पोस्ट है, जो खाली सीट्स हैं आपकी इन जॉब के लिए जिसमें आप अप्लाई कर पाएंगे। मेन आपको बता दूं यहाँ पे, यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं एक से लेके सात जून, ये वाली चीज़ आपको ध्यान में रखने की, ये वाली जिसमें लिखा हुआ है सीबीटी का जो एग्ज़ाम है ये टेंटेटिव है, मतलब कि आपका जून के फर्स्ट से सेकंड वीक के अंदर आपका इस एग्ज़ाम को लिया जाएगा, जो कि इस पोस्ट के लिए रहेगा। इसी तरीके से हम आगे जो है आगे बढ़ते हैं। इसी नोटिस के अंदर पूरा नोटिस एक्सप्लेन करना है दोस्तों आपको। CRPF will conduct an open competitive examination for recruitment of Indian citizen against vacancy prescribed for male and female candidate who are ordinarily ordinarily residents of their respective states, UT, uh, union territories to fill up the vacancies of constable, technical tradesmen in Central Reserve Police Force as per the recruitment scheme rules formulated by the Ministry of Home Affairs. जैसा मैंने आपको बताया, the recruitment process will consist of CBT, physical standard test यानी PST, physical efficiency test यानी कि PET, trade test, document verification, medical examination. The salient features of the recruitment are as under. जैसे कि आपको बताऊं, इसमें आपका एक सीबीटी का एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एक एग्जाम होगा, उसके बाद आपका एक फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट का एग्जाम होगा जो आपका पीएसटी एग्जाम होता है, उसके बाद एक फिजिकल एफिशिएंसी का टेस्ट का एग्जाम होगा और एक ट्रेड टेस्ट, और इसी के साथ आपका फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होता है वो होगा, और एक आपका मेडिकल टेस्ट होगा जिसके अंदर आपका जो है आपकी एक तो आपकी जो जो भी मेडिकल से रिलेटेड आपकी जो भी चीज़ चेक करी जाती है, मैं आपको बताऊंगा इसी के अंदर क्या क्या होगा। उसके अंदर मेन आपका यहाँ पे हाइट और चेस्ट का साइज़ और वो सारा कुछ देखा जाता है, वो सारा कुछ भी क्या रहेगा वो सारा कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। Applications will be accepted online only, सिर्फ आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकेंगे इसके लिए।
To apply only online, no other mode. आप ऑफलाइन किसी मोड में अप्लाई नहीं करेंगे, इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। Recruitment will be conducted on domicile based pattern, CBT considered in English and Hindi. आपका इस ये जो एग्ज़ाम है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आएगा। सीबीटी physical test जैसे सारे एग्जाम मैंने आपको बता दिए, ये सारा देखा जाएगा, आपका सब कुछ होगा जो crpf ही लेगा आपका ये एग्ज़ाम। तो ये सारे पॉइंट है, ये आपको कुछ अच्छे से ध्यान रखने हैं। देखिए पे स्केल की बात करें तो पे स्केल मतलब आपकी सैलरी क्या रहेगी, तो यहाँ पे आपकी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये, यानी कि आपके सत्तर हज़ार तक की इसके अंदर जो है सैलरी रहेगी पर मंथ। यानी कि आपको पर मंथ जो है इतना पैसा जो है इस पोस्ट पे मिलेगा जिसके लिए वैकेंसी अभी आ रखे हैं। यानी कि आपको इक्कीस हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार के बीच में कोई भी अमाउंट में जो है सैलरी आपको मिल सकती है, वो आपके काम पर, आपकी पोस्ट पर डिपेंड करेगी। तो आपको मैं वो सारा कुछ जो है इसके अंदर समझाने वाला हूँ, किसकी जो है कितनी सैलरी रहेगी, किस किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं और कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी है उस पोस्ट के लिए, वो सारा कुछ जो है इसी वीडियो में हो जाएगा। देखिए नौ हज़ार दो सौ बारह जो है मेल वो टोटल वैकेंसी है, जिसके अंदर मेल के लिए 9105, फीमेल के लिए 107 वैकेंसीज हैं। To be filled through constable technical tradesman recruitment 2023। Detail of state UT trade post wise vacancies is as under. देखिए vacancies of male post, male की पोस्ट के लिए ये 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 वैकेंसी है, जैसे कि आप देख रहे हैं इधर इधर आपको दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है नेम ऑफ स्टेट, ये स्टेट के नाम लिखे हुए हैं, साथ में यहाँ लिखा हुआ है ड्राइवर की पोस्ट के लिए। सेम ये आपके crpf के अंदर ड्राइवर की बात बात हो रही है। आप ऐसा मत समझना कि government of india के किसी भी डिपार्टमेंट में बोला जा रहा है कि आपकी ड्राइवर के लिए जो है यहाँ पे वैकेंसी है, पोस्ट है, तो आप अप्लाई कर दीजिए फिर नौकरी लग जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। ये जो है crpf के अंदर जो है ड्राइवर के लिए बात हो रही है। आंध्र प्रदेश में crpf में ड्राइवर की पोस्ट के लिए एक सौ पैंतालीस जो है यहाँ पे आपकी वैकेंसी है, यानी 145 ड्राइवरों के लिए नौकरियां हैं आंध्र प्रदेश स्टेट के अंदर crpf डिपार्टमेंट में। सेम इसी तरीके से आप देख सकते हैं ड्राइवर के लिए ही अरुणाचल प्रदेश में आठ ड्राइवर के लिए, असम में 47, बिहार में 177, छत्तीसगढ़ में 47। इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे ये पूरा लिस्ट है, ये ड्राइवर की है सारा कुछ। ये ड्राइवर के बारे में आपको पहली लिस्ट जो मैं दिखा रहा हूँ इसमें ड्राइवर के लिए है, तो ये स्टेट वाइज लिखा हुआ है, आप चेक कर पाएंगे एक एक चीज़ यहाँ पे कि स्टेट वाइज किस स्टेट में ड्राइवर की पोस्ट के लिए कितनी जो है यहाँ पे मेल कैंडिडेट। याद रखिएगा ये लड़कों के लिए बात हो रही है, जितने भी लड़के अगर ड्राइवर पोस्ट के लिए crpf के अंदर जॉब लेना चाह रहे हैं तो 145 पोस्ट पर वो अपनी जॉब ले पर आएंगे, जॉब ले पर आएंगे, जॉब ले पाएंगे ड्राइवर की पोस्ट के लिए, यानी ड्राइवर की स्थान के लिए crpf के अंदर आंध्र प्रदेश में 145 सीट्स हैं। इसी तरीके से आपको बताऊं यहाँ पर कारपेंटर के लिए पाँच हैं, आंध्र प्रदेश की बात हो रही है। टेलर के लिए तेरह हैं, छः जो है वो ब्रास ब्रास बैंड के लिए हैं, पाइप बैंड के लिए, सब इन पोस्ट के बारे में आप अच्छे से जान लेना। हालांकि इसमें अगर होगा तो मैं आपको वो भी बता दूंगा। आप एक एक चीज़ जानकर उसके लिए अप्लाई करें कि इस पोस्ट में क्या-क्या काम होता है, उसके बाद आप अप्लाई करें। उसी तरीके से यहाँ पे आप देख रहे हैं पेंटर के लिए तीन पोस्ट हैं, कुक और वाटर कैरियर के लिए यहाँ पे 99 पोस्ट हैं। ये ये संख्या है, मतलब कि निन्यानवे लोग यानी 99 मेल लोग जो हैं आंध्र प्रदेश स्टेट से crpf में इस बार इतने लोग अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। इस तरीके से आप देख सकते हैं वॉचर वॉशरमैन के लिए यहाँ पे जो है 16 पोस्ट हैं। इस तरीके से आंध्र प्रदेश के अंदर जो है 424 यानी 424, जैसे आंध्र प्रदेश में आपको बताऊं तो 424 जो है यहाँ पे पोस्ट रहेंगे जिसके लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। सेम इसी तरीके से अरुणाचल प्रदेश में आपकी 18 पोस्ट हैं। असम के अंदर, असम के लिए बात करूँ तो असम के अंदर यहाँ पे 275 पोस्ट हैं, आप देख सकते हैं। इस तरीके से आप देख पाएंगे आसानी से हर एक चीज़ लिखी हुई है, किस पोस्ट के लिए कितनी सीट है, कितनी वैकेंसी है, कितनी जो है जॉब खाली है, वो सारा कुछ यहाँ लिखा हुआ है। इस तरीके से आप देख सकते हैं जिसमें भी आपका इंटरेस्ट हो, जिस भी कैटेगरी में, जिस भी पोस्ट में आप उसमें अप्लाई कर पाएंगे। हालांकि उसके स्टेट आप चेक कर लेना एक बार, उस स्टेट के अंदर उस पोस्ट पे कितनी जॉब है। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पे नंबर आपको दिख जाएंगे, यहाँ पे राइट साइड में सारे नंबर लिखे हुए हैं, आप देख पाएंगे यहाँ पे। जैसा कि सपोज मैं मान के चलूँ तो ये वाली बात कर लेता हूँ मैं। देखिए इसमें बात करूँ तो मैं ये वाला आप देख सकते हैं, पूरा जो ये वाला कॉलम है ये पूरा आपको दिख जाएगा। ये एक्चुअल में जो है, ये एक्चुअल में लिखी हुई है सारी की सारी लिस्ट पूरी, ये टोटल नंबर है उस उस स्टेट के अंदर अलग अलग पोस्ट, यानी कि झारखंड में अगर आप देखें तो 293 पूरे स्टेट के अंदर इतनी पोस्ट पे जो है यहाँ पे crpf के अंदर जॉब है। हालांकि अलग अलग डिपार्टमेंट है जिसके अंदर अलग अलग पोस्ट हैं जिसमें आप आसानी से अप्लाई कर पाएंगे। देखिए दिल्ली की बात कर लूँ, दिल्ली का मैं देख रहा था, दिल्ली में आपकी जो है थर्टी फोर, थर्टी फोर जो निकली है, ज़्यादा से ज़्यादा जो सीट है, ज़्यादा से ज़्यादा जॉब जो निकली है थर्टी फोर निकली है, जो कि आपकी किस में निकली है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए कुक, कुक और वाटर, वाटर कैरियर के लिए जो आपकी है थर्टी फोर, दिल्ली के अंदर से कोई अप्लाई कर रहा है तो उसके लिए थर्टी फोर जो है यहाँ पे वैकेंसी है वाटर और कुक और वाटर कैरियर के लिए। इस तरीके से आप देख सकते हैं अपना हिसाब से जो भी आपको टोटल दिख जाएगा कि 9105 तो मेल मेल के लिए पोस्ट है। आप समझ सकते हैं कि 9000 में से, और बाकी फीमेल के लिए बात करूँ तो फीमेल के टोटल 107, यानी कि 107 लड़कियों को इस बार जो है crpf के अंदर जॉब मिलने वाली है। लड़कियों को यानी गर्ल्स को जो है इस बार 107 लड़कियां जो है इस बार इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे अलग अलग पोस्ट के लिए।
लड़कों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है, आप देख सकते हैं, यानी कि 9000, यानी आप समझ सकते हैं अगर रेशो आपको देखना हो तो नाइन रेशो वन हो सकता है कि टेन परसेंट लड़कियों और नब्बे परसेंट लड़कों की यहाँ पे जो है वैकेंसी की बात हो रही है। अब देखिए above vacancy also include the backlog vacancies of last recruitment. State UT wise detail of vacancies reserved in each category is enclosed as per Annexure 1A. Vacancies for uh, pion-, uh, pioneer wing, देखिए 11 male vacancy of constable to be filled through constable technical tradesman recruitment 2023। This vacancy to be filled on all India basis. देखिए यहाँ पे कुछ वैकेंसी हैं जो ऑल इंडिया बेस पे भी फिल होंगे, जो कि 11 लड़कों के लिए हैं, वो आपको बोला जा रहा है कांस्टेबल टेक्निकल और ट्रेडमैन के लिए जो आपका होगा crpf के अंदर, उसमें आपका 11 लड़कों की जॉब जो सीट है वैकेंसी की वो फिल होगी ऑल इंडिया लेवल पे। Detail of trade post wise vacancies are as under. जैसे कि आप देख सकते हैं सीटी या फिर सीटी यहाँ पे प्लम्बर लिखा है, इलेक्ट्रीशियन लिखा है, ये आप देख सकते हैं ये ट्रेड पोस्ट है आपकी। देखिए जनरल में आपको दिखा दूँ तो जनरल में 2 इलेक्ट्रीशियन की और ईडब्ल्यूएस के अंदर एक भी ईडब्ल्यूएस मतलब ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट नहीं है यहाँ पे, ये आप जान सकते हैं। ओबीसी वाला है अगर कोई स्टूडेंट तो एक पोस्ट उसके लिए है इलेक्ट्रीशियन की। इसी तरीके से एससी के लिए भी एक पोस्ट है, यानी कि 4 पोस्ट जो है यहाँ पे, अ, वो रहेंगे इलेक्ट्रीशियन की आपके सेम crpf के अंदर ऑल इंडिया लेवल पे। इस तरीके से 11 जो है मेल के लिए अलग से पोस्ट है। देखिए candidate must be a citizen of India, vacancies are state UT wise, has hence a candidate must submit domicile his state UT. यानी मतलब बता दूं, अगर आप जैसे मान लीजिए हरियाणा से अप्लाई कर रहे हैं हरियाणा के किसी पोस्ट के लिए crpf के अंदर, तो आपको एक बात ध्यान रखनी है वो ये कि आपका जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए उस स्टेट का कि आप वहीं के निवासी हैं, मतलब कि वहीं के जन्म, जन्म आपका वहीं हुआ है और वहीं की पैदाइश, मतलब कि आप कह सकते हैं वहीं से आप जो है वहीं पे आपका बर्थ हुआ था, आप वहीं से जन्म से रह रहे हैं, तो उस बात का प्रूफ एक होता है सर्टिफिकेट, वो आपको दिखाना पड़ता है, वो जो सबमिट करना पड़ता है, जिससे पता लग जाए कि आप उसी स्टेट से जो है रहने वाले हैं, तो वो आपको दिखाना पड़ेगा उसका प्रूफ, जिससे कि वो वैकेंसी जो आप उस स्टेट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए वो डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन में ज़रूरत उसकी पड़ेगी। एज लिमिट की बात करूँ तो कांस्टेबल की जो ड्राइवर की पोस्ट थी उसमें आपकी एक इक्कीस से लेके सत्ताईस, जिसकी भी एज ट्वेंटी वन से बिलो है यानी कि नीचे है, वो ड्राइवर की पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकता। हालांकि वो दूसरी जो पोस्ट थी उनके लिए अप्लाई कर सकता है। Candidate should not has been born earlier than, देखिए 1996 से पहले जिसका ब-, बर्थ हुआ है, जिसका मतलब कि दो अगस्त, दो अगस्त 1996 से पहले का जिसका भी बर्थ है तो वो इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकता है। और जिसका बर्थ जो है 2002 में 1 अगस्त के बाद हुआ है वो भी इसको अप्लाई नहीं कर सकता, उससे पहले पहले का अप्लाई कर सकता है। मतलब सिंपल सी बात यह है कि 1996 से लेके 2002 के बीच में जिनका भी जन्म हुआ है वो इसको चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं। डेट का आपको जो है वो ध्यान रखना है। कांस्टेबल एम एम वी और ये सारी पोस्ट आपकी जो दिख रही हैं, इनके लिए आपको बोला जा, जा रहा है कि इनके लिए जो आपकी एज है वो 18 से 23 होगी तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। और साथ में ये भी बता दिया गया है कि वो बर्थ कब से कब तक की होनी चाहिए। अब देखिए ये रिलैक्सेशन है, आप रिलैक्सेशन देख लेना। एस सी एस टी के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन, ओ बी सी के लिए 3 साल का रिलैक्सेशन। इस तरीके से आप रिलैक्सेशन देख सकते हैं किस किस को रिलैक्सेशन यहाँ पे है। रिलैक्सेशन होता है एक्स्ट्रा एज आपको मिलती है एग्जाम में और अपीयर होने के लिए कि आप इतने साल एक्स्ट्रा अपने एज हो, पूरे होने के बाद भी आप अप्लाई कर सकते हैं एग्ज़ाम के लिए और इस एग्ज़ाम को दे के अपना जॉब लगवा सकते हैं। Process of certificate and format of certificate. देखिए सर्टिफिकेट जो आपको यहाँ पर लगाना पड़ता है, मैंने आपको बताया अभी एस सी एस टी और इन सब चीज़ों का आपको प्रूफ देना पड़ता है, तो उसके लिए आपको सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। अब देखिए एजुकेशन qualification की बात करूँ तो ड्राइवर की पोस्ट के लिए आपकी qualification होनी चाहिए मिनिमम मैट्रिक यानी कि 10th पास होने चाहिए आप किसी भी बोर्ड से और यूनिवर्सिटी से रिकॉग्नाइज्ड बाय द सेंट्रल और स्टेट बोर्ड, स्टेट गवर्नमेंट। या तो आपने स्टेट, स्टेट बोर्ड से कर लिया हो अपना 10th पास, या फिर C B S E, I C S E या सेंट्रल बोर्ड से अगर आपने कराया 10th पास तो आप ड्राइवर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। टेक्निकल qualification यहाँ पे बोली गई should possess heavy transport vehicle driving licence. यहाँ पे आपसे बोला गया है कि आपको ड्राइवर के लिए पोस्ट के लिए अप्लाई करें तो इसलिए आपके पास एक ड्राइविंग लाइसेंस जो है वो होना चाहिए, and should pass the driving licence test, और आप पास होने चाहिए उस ड्राइविंग लाइसेंस के टेस्ट में, तो at the time of recruitment, तो आप इस चीज़ के लिए भी तो आप इस एग्ज़ाम को दे पाएंगे। अभी जिनके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो उनका recruitment के टाइम तक अगर उनका ड्राइविंग लाइसेंस का टेस्ट हो जाता है और वो उसमें पास हो जाते हैं तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने पोस्ट वाइज qualification देख लेंगे। किसी में आपकी प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ पास भी मांगी गई है किसी के अंदर qualification, किसी में 10th मांगी गई है, और साथ में टेक्निकल qualification भी आपको देखनी है, साथ में ये चीज़ें भी आपको फुलफिल करनी है। इस तरीके से आप जो है अप्लाई कर पाएंगे। देखिए अप्लाई करने का प्रोसेस कैसे होगा वो बता दूं। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है, पहले वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करेंगे आप, आपको उसके लिए एक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी चाहिए होगा जो वैलिड होना चाहिए। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन जैसे ही हो जाएगा उसके बाद आपको फॉर्म फिल करना होता है जो आपका 25/4, यहाँ पे ये गलती से 3 आ गया है शायद, यहाँ पे आपको 4 आएगा यानी कि फोर्थ यानी कि आपका चौथा महीना यानी कि आपका अप्रैल में 25 अप्रैल तक आप जो है इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे।
एप्लीकेशन फ़ीस हंड्रेड रुपीज़ है for male candidate, general E W S and O B C only. मतलब कि जो S C S T candidate हैं उनमें चाहे वो मेल हो फीमेल हो उनको कोई फ़ीस नहीं देनी है, और जितने भी फीमेल हैं हर कैटेगरी के उनको फ़ीस बिल्कुल नहीं देनी है, उनके लिए फ़ीस नहीं है बिल्कुल भी, जीरो फीस रहेगा यहाँ पे। देखिए सेंटर आपको बता दूँ ये एग्ज़ाम कहाँ का होगा। तीन ऑप्शन जो है आप चुन सकते हैं अपने सेंटर के लिए। इस एग्ज़ाम के लिए आप तीन सेंटर जो है आपने चूज़ कर सकते हैं। और आपका जो एग्ज़ाम होगा वो आपका आंध्र प्रदेश के अंदर यहाँ यहाँ ये जो सिटीज़ लिखे हुए हैं इस तरीके से होगा, जैसे कि अनंतपुर, अनंतापुर और चिराला, चित्तूर और आपका ये देख सकते हैं कड़ापा, इस तरीके से यहाँ पे जगहों के नाम है, आप देख पा रहे होंगे इतनी जगहों पे होगा। और ऐसी तरीके से अरुणाचल प्रदेश के अंदर यहाँ पे दो जगह पे सेंटर होगा आपका सिटी के अंदर। असम के, असम के अंदर इतनी सिटी के अंदर ये जो एग्ज़ाम होने वाला है। सेम इसी तरीके से आप देख पा रहे होंगे हरियाणा, जम्मू एंड कश्मीर सब यहाँ पे लिखा हुआ है एक एक चीज़। देखिए मैं आपको बता दूँ दिल्ली के अंदर एक सिटी न्यू दिल्ली है, उसके अंदर आपका ये एग्ज़ाम होगा। दिल्ली वाले स्टूडेंट के लिए मैं खासकर बता रहा हूँ क्योंकि वहाँ के स्टूडेंट जो है ज़्यादा अप्लाई करते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। वाइल फिलिंग जैसे जैसे आपको बोला जा रहा है हर एक चीज़ की आपको ध्यान रखना है, क्योंकि एक बार आपने चॉइस फिल कर दी एग्जाम सेंटर के लिए वो चेंज नहीं होगी फॉर्म सबमिट होने के बाद। अब देखिए हम एग्जाम के लिए जो क्वेश्चन पेपर रहेगा उसमें हम बात कर लेते हैं, तो वो क्या रहेगा उसके लिए आपका देख सकते हैं सौ क्वेश्चन आपके आएंगे जो आपके सौ मार्क्स के आने वाले हैं, यानी कि हर क्वेश्चन वन वन मार्क का होगा। पच्चीस पच्चीस मार्क के आपके चार सेक्शन होंगे जिसमें general intelligence and reasoning, general knowledge and general awareness, elementary mathematics, English और हिंदी। ये आपका आएगा। दो घंटे का पेपर होगा, यानी कि हाफ एंड आवर आप समझ सकते हैं हर सेक्शन को आपको कंप्लीट करना है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे आपके सारे, इंग्लिश हिंदी में होंगे। There will be negative marking of zero point two five mark for each wrong answer. Candidate are therefore advise to keep this in mind while answering the question. मतलब कि आपको ये बात अपने दिमाग में याद रखनी है कि आपका जो है वन फोर्थ मार्क्स क्वेश्चन का काटा जाएगा अगर आपका कोई क्वेश्चन गलत होता है। जैसे कि आपका अगर क्वेश्चन कोई गलत हो जाता है तो उसका zero point zero five mark काटा जाएगा। जैसे कि आपको बता दूं अगर आपका क्वेश्चन कोई एक मार्क्स का आया है तो उसका आपको वन बाय फोर मार्क्स काटा जाएगा, जैसा कि यहाँ लिखा हुआ है। डेट एंड सेंटर जो होगा आपका वो आपको एडमिट कार्ड पे इन्फॉर्म किया जाएगा, जो कि बाद में बताया जाएगा वेबसाइट के जरिए ही कि वो कब आ रहा है। There shall be no provision for re evaluation, rechecking of the scores, no correspondence in this regard shall be entertained. तो सिंपल है, आपका कंप्यूटर पे एग्जाम होने वाला है, एमसीक्यू एग्जाम होगा, सौ क्वेश्चंस आएंगे, चार चार जो यहाँ पे सेक्शंस होंगे, चारों सेक्शंस आपको बता दिए, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चंस आने वाले हैं, हर क्वेश्चन वन वन मार्क्स का होगा, गलत आंसर पे आपका वन बाय फोर मार्क्स काटा जाएगा।
देखिए ये यहाँ पे टॉपिक है हर सेक्शन के, आप देख सकते हैं। जैसे कि आप दिखाऊं मैं आपको जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में आपका analytical aptitude, ability to observe and distinguish patterns will be tested through options, uh, questions principally of non-verbal type. This component may include questions on analogy, similarities and differences, uh, spatial, spatial visualization, spatial, uh, orientation. इस तरीके से पूरा syllabus आपका रहेगा। आप देख सकते हैं चारों syllabus आपका। एलिमेंट्री मैथमेटिक्स एक सेक्शन आपका रहेगा जिसमें आपका number system, computation of whole number, decimals and fractions, relationship between numbers, fundamental arithmetics operations, percentage, ratio and proportion, averages, interest, profit and loss, discount, mensuration, time and distance, ratio and time, time and work etcetera. ये सारे टॉपिक आपके रहेंगे मैथमेटिक्स के अंदर। तो इस तरीके से आपको ये सब पढ़ना है। अगर आपको ये सोच रहे हैं कि आपको किस लेवल का पढ़ना है तो आप समझ लीजिए जिस एग्जाम का syllabus आपका 10th लेवल का है कि 10th पास आप ये पास करने को बोल रहे हैं कि अप्लाई कर सकते हैं उस पोस्ट के लिए, तो आपको 10th लेवल का वो सब्जेक्ट पढ़ना है। 12th लेवल बोला है तो आपको 12th लेवल तक का वो सब्जेक्ट पढ़ना है। जैसे मतलब पोस्ट जिस पोस्ट के लिए बोला जा रहा है उस पोस्ट में जिस जितनी qualification मांगी है उसके हिसाब से आपको उतना ही लेवल का हर सब्जेक्ट को पढ़ना है, उसके एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की बात करूँ मैं यहाँ पे, सो, तो यहाँ पे बता दिया गया है candidates shortlisted for PST will be asked to go through biometric verification followed by PET trade test physical standard for the post of। देखिए यहाँ पे कांस्टेबल टेक्निकल ट्रेडमैन की जो पोस्ट की मैंने बात करी उसके लिए यहाँ पे पीएसटी का टेस्ट उन्हीं का होगा जिनका फाइनली जब एग्जाम होने के बाद लिस्ट में नाम आता है, जो सिलेक्ट होते हैं उनको ये पीएसटी टेस्ट देना होगा। उससे पहले कि आपको याद रखना है, पहले आपको ये एग्जाम क्लियर करना है। हाइट यहाँ पे मेल के लिए पीएसटी के अंदर 170 सेंटीमीटर है, फीमेल के लिए 157 सेंटीमीटर है। Few categories of candidate are allowed relaxation in height as mentioned above. Relaxed standard of height for such candidate are as followed. मतलब देखिए जैसे कि मैं आपको बता दूं यहाँ पे लिखा हुआ है जैसे कि few candidate of, few category of candidate, मतलब कि जो स्पेसिफिक कैटेगरी के कैंडिडेट है उनके लिए भी रिलैक्सेशन पीएसटी टेस्ट के अंदर, पीएसटी जो आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होने वाला है, ये आपका टेस्ट जो होगा मैंने आपको पहले भी बताया जैसे कि कि आपका जैसे ही आपको जो रिटन एग्जाम है, यानी कि मतलब जो आपका ये सीबीटी एग्जाम है, जो आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा ये वाला आपके अलग-अलग पोस्ट के लिए crpf के अंदर, जिसमें मैंने आपको बताया 9000 से ज़्यादा पोस्ट हैं, तो इसमें जैसे ही आप अप्लाई करेंगे अलग-अलग पोस्ट के लिए आप इस फॉर्म को भरेंगे जैसे ही, तो उसके अंदर आपको क्या है कि आपका पीएसटी टेस्ट जो होगा वो उन्हीं का होगा जो इसके अंदर सिलेक्ट होंगे, यानी, यानी कि जिनका ये एग्जाम जो है क्वालिफाइड होगा। उसके लिए भी मेन बात यहाँ पे ये है कि पीएसटी के अंदर कैटेगरी वाइज भी बताया गया कि all category belonging to S S T, यानी कि स्केड्यूल्ड ट्राइब जिस भी कैटेगरी से स्टूडेंट आते हैं उनके लिए, उनके लिए जो रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया गया है कि मेल कैंडिडेट में उनकी 162.5 सेंटीमीटर अगर हाइट है और फीमेल में 150 सेंटीमीटर्स में जो हाइट है तो ये जो है आपकी वैलिड रहेगी। मतलब इतनी हाइट कम से कम आपकी होनी चाहिए, ज़्यादा हो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इतनी कम तो होनी चाहिए, इतनी तो कम से कम होगी आपकी। तो आप इस रिलैक्सेशन में जो है अप्लाई कर पाएंगे। मतलब कि आप एससी के एसटी कैटेगरी से हैं और आपकी अगर मेल में ये हाइट है और फीमेल में ये हाइट है तो आप पीएसटी एग्जाम में हाइट वाला लेवल जो है आपने वो क्वालिफाई कर लिया है, यानी हाइट के हिसाब से आप एलिजिबल हैं। सेम इसी तरीके से यहाँ पे एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट स्टूडेंट के बारे में बात हो रही है जो कि नॉर्थ एंड ईस्ट स्टेट्स में रहते हैं, उनके लिए बात हो रही है, उनके लिए अलग है। इस तरीके से आप देख लेंगे सारा कुछ ये कैटेगरी वाइज बताया हुआ है, आप एक एक चीज़ इस टेबल के अंदर आसानी से देख पाएंगे। अब देखिए चेस्ट के लिए मैं बता दूं, male candidate should have following standard of chest measurement unexpanded, यानी कि आपका जो है बिना एक्सपेंड करे आपका नॉर्मल जो है वो 80 सेंटीमीटर चेस्ट का जो साइज़ है वो होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे बोला जाता है। और मिनिमम एक्सपेंशन जो है वो और कम से कम उसका 5 सेंटीमीटर मीटर्स में जो है मिनिमम कम से कम एक्सपेंशन होना चाहिए। Few categories of candidate are allowed relaxation in chest, कुछ कैंडिडेट को चेस्ट के साइज़ में भी रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एसटी के लिए सेवेंटी सिक्स है और मिनिमम में आपका फाइव रहेगा ये एसटी वालों के लिए। इस तरीके से आप अपना अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से देख लेंगे किस चेस्ट किस कैंडिडेट का किस कैटेगरी में क्या चेस्ट का साइज जो है यहाँ पे पीएसटी टेस्ट के लिए जो है फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जो है उसके लिए देखा जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। आप देखिए मैं आपको बताता हूँ एक पी ई टी का टेस्ट भी होगा आपका, जो कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। इसमें क्या होगा, candidate have to clear the P T P E T race within within the following time limit. ये आपका देखिए ये रेस का है, जिसके मैं आपको बता दूं यहाँ पे पोस्ट ट्रेड, जैसे कि आपको बताऊं पोस्ट और ट्रेड के नाम बता दूं, जैसे कि पोस्ट आपको दिख रहा है C T C T C T आपको दिख रहा होगा आसानी से, ट्रेडमैन, और ये जो मैं आपको बताया था उसके लिए जैसे कि आप ड्राइवर की पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसमें आप अगर आपका जो आगे चल के physical efficiency test C R, देखिए ये crpf में अलग अलग स्टेट के हिसाब से मैंने सारा कुछ आपको बताया, किस स्टेट में कितनी पोस्ट है, कितनी सीट है, किस कैटेगरी में है, सब कुछ आपको बता दिया। एग्जाम का syllabus हो गया, एग्जाम की डेट हो गई जो कि टेंटेटिव थी। अब एप्लीकेशन फॉर्म की डेट भी आपको बता दी है, ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ मार्च से लेकर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल तक आप अप्लाई कर पाएंगे, पूरा वन मंथ का आपके पास समय है। अब देखिए कैटेगरी वाइज आपको बताऊँ तो ड्राइवर, यानी कि ड्राइवर की पोस्ट के लिए अगर मेल कैंडिडेट में बात करूँ तो five kilometres in forty twenty four minutes, यानी कि आपको चौबीस मिनट के अंदर पाँच किलोमीटर अगर कोई लड़का है तो उसको इतनी दौड़ जो है कंप्लीट करनी है, मतलब इतना डिस्टेंस उसको कवर करना है, पाँच किलोमीटर का उसको चौबीस मिनट के अंदर, मिनट्स के अंदर जो है अपना रेस करनी है, उसको भागना है। अगर वो driver, motor mechanic vehicle, gardener, painter, carpenter, brass band, pipe band और कॉबलर और टेलर की पोस्ट के लिए अगर अप्लाई कर रहा है तो उसके लिए ये रहेगा। और फीमेल के लिए उनको, फीमेल के लिए एक चीज़ ये है यहाँ पे कि फीमेल को साढ़े आठ मिनट ही भागना है, उसके अंदर अंदर अगर वो टाइम से पहले सात मिनट, दो मिनट, तीन मिनट वो उनके हिसाब से है, वो कितने मिनट में अपना जो है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर जो है अपना डिस्टेंस जो है वो कवर कर लेती है रेस करके, यानी भाग कर, तो वो आपका यहाँ पे देखा जाएगा। Remark for candidates other than those belonging to Ladakh religion, देखिए यहाँ पे बोला गया वो कैंडिडेट जो अदर देन जो कि लद्दाख को छोड़कर जिन रीजन से आते हैं, बाकी सारी जगहों से आते हैं, लद्दाख को छोड़कर बाकी सारी जिन जिन जगहों से आते हैं उनके लिए बोला गया है। हालांकि लद्दाख वालों के लिए ये चीज़ एप्लीकेबल नहीं है, उनके लिए शायद कुछ और बताया जाएगा आगे में देखते हैं हम, लेकिन उन बाकियों के लिए ये चीज़ आपको फॉलो करनी है। सेम इस तरीके से बता दूं, बाकी आपकी पोस्ट यहाँ पे लिखी हुई है, कुक, वाटर कैरियर और बार्बर, यानी कि बार्बर हो गया आपका, और हेयर ड्रेसर, वॉशरमैन, वॉशर वुमेन, सफाई कर्मचारी, ये सब जो है इनको जो है 106 किलोमीटर 10 मिनट के अंदर, ओ सॉरी एक किलोमीटर छः सौ, एक किलो वन हंड्रेड सिक्स, ओ सॉरी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, यानी कि एक हज़ार छः सौ मीटर आपको जो है इसके अंदर भागना है, यानी कि एक किलोमीटर और 600 मीटर आपको इतना भागना होगा 10 मिनट के अंदर, जो कि इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। सेम ये मैन के लिए, लड़कों के लिए है, वुमेन के लिए अलग है, यानी फीमेल के लिए अलग है। सॉरी वुमेन में फीमेल की बात कर रहा हूँ, यानी कि आप इसमें एज का कोई आपको बता दिया था मैंने, 18 प्लस आपकी एज इसमें होनी चाहिए कम से कम इस इन पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए। मैक्सिमम आपकी किसी किसी में 25 भी गई है, 27 भी गई है, वो मैंने आपको बता दिया था कि इस पोस्ट के लिए कितनी मैक्सिमम एज है। हालांकि एज रिलैक्सेशन भी मैंने आपको बता दिया है कितना रिलैक्सेशन है। मेन यहाँ पर बताऊँ, फीमेल को भी सेम इतना ही किलोमीटर भागना है, लेकिन उनके लिए टाइम जो है 2 मिनट एक्स्ट्रा है, यानी 12 मिनट उनको मिलने वाले हैं। और फॉर पायोनीर विंग के लिए जैसे कि आपका प्लम्बर और इलेक्ट्रीशियन इन सब के लिए जो है अगर देखा जाए तो यहाँ पे 9 मिनट के अंदर एक, एक हज़ार छः सौ मीटर उनको जो है भागना है। तो इस रेस, रेस जो उनकी रेस होगी उस उनको कंप्लीट करना है इस टाइम के अंदर जैसा दिया गया है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कोई भी वैकेंसी नहीं है। लद्दाख जो यूनियन टेरिटरी है उधर से अगर कोई पोस्ट जो कांस्टेबल टेक्निकल और ट्रेडमैन की पोस्ट के लिए अप्लाई करने वाले हैं, उनको ये बात याद रखनी है कि वो लद्दाख से हैं अगर, तो वो इस इन, इन इस पोस्ट के लिए जो है अप्लाई नहीं कर नहीं कर सकते, यानी कि उनके लिए ये जो है पोस्ट के लिए वैकेंसी नहीं है। देखिए वेट की बताऊँ तो proper, pro pro property proportionate to height and age as per medical standard. Medical standard के हिसाब से आपकी हाई, वो जो हाइट और एज जैसा आपको बता दिया है मैंने, एज का बता दिया, हाइट का बता दिया है, वेट हाइट आपका जो वेट है वो आपकी हाइट और एज पे डिपेंड करेगा, आपकी एज के हिसाब से, और आपकी एज और हाइट कितनी है उस हिसाब से आपका वेट जो है डिपेंड उस पर करता है। तो ये उनका इस तरीके से आपका वेट देखा जाएगा। ऐसा नहीं है कि ऐसा बोल दिया आपसे कि आ, आपकी आ, आपके इतने मार्क्स आए तो आपकी ये इतना वेट और ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ हाइट और एज के हिसाब से आपका जो वेट है वो यहाँ पे मेज़र किया जाएगा, देखा जाएगा। ट्रेड टेस्ट, ट्रेड टेस्ट के लिए आपको बता दूं, जैसे कि candidate will be short listed for trade test from the pool of candidates who qualified. जैसे मैंने आपको बताया भी था, जिन्होंने ट्रेड टेस्ट उनका होगा, जैसे कि आपको पता है इसमें अलग अलग एग्जाम होते हैं। पहले सीबीटी एग्जाम होता है, सीबीटी जिनका क्वालिफाई होता है उनका पीएसटी एंड पीईटी होता है, यानी कि आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और दूसरा आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है। ये दोनों हो जाने के बाद जब इन तीनों में जो क्वालिफाई कर जाता है उसका एग्जाम होता है ट्रेड टेस्ट के लिए।
Will be conducted through practical assessment and will be qualifying in nature. ये क्वालिफाइंग इन नेचर होता है। Out of 50 marks for practical trade test a candidate must secure 20 marks to qualify. 50 marks का ट्रेड टेस्ट होगा, उसमें आपको 20 मार्क्स लाने पड़ेंगे। During trade test a candidate will be asked to perform any activity pertaining to that particular trade post for which he she has appeared applied. The parameter for each trade post will be as under. देखिए ड्राइवर के लिए आपको क्या है कि knowledge of driving trade, trade test में क्या देखा जाएगा, अगर कोई ड्राइवर के लिए अप्लाई कर रहा है तो उसकी नॉलेज देखी जाएगी ड्राइविंग ट्रेड से रिलेटेड, और हैंडलिंग और ड्राइविंग, पार्किंग आती है कि नहीं आती, मेंटेनेंस ऑफ लाइट, लाइट की मेंटेनेंस, हैवी व्हीकल्स उन्हें चलाना आता है नहीं आता, वो सारा कुछ देखा जाएगा ड्राइवर में ट्रेड के लिए। सेम इसी तरीके से फिटर की अलग है और बगलर की अलग है, टेलर की अलग है, आप सब देख लेना। यहाँ पे टेलर में देखा जाएगा taking measurement of persons, cutting, stitching of terry cotton uniform, civil clothes, cutting और स्टिचिंग ऑफ वार्म क्लोथिंग, ये सब आपका देखा जाएगा। मतलब टेलर से रिलेटेड आपको सब कुछ आना चाहिए, आप उसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये आपका ट्रेड टेस्ट में ये सब देखा जाता है एक्चुअल में। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं अलग अलग पोस्ट के हिसाब से यहाँ पर बताया हुआ है कि किस पोस्ट के लिए आपका क्या क्या ट्रेड टेस्ट में देखा जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको बता दूं, candidate will be short listed for document verification from the pool of candidate candidates who qualify in CBT, PST, PET and trade test. अब जो इन चारों में क्वालिफाई कर जाएंगे, चारों एग्जाम अच्छे मार्क्स से पास कर जाएंगे, ट्रेड टेस्ट में आपको 20 मार्क्स लाने हैं और बाकी इन सब में मैंने आपको बता दिया पीएसटी और पीईटी में किस तरीके से आपको अपना परफॉर्मेंस देना है जिससे कि आप इसको भी क्वालिफाई कर जाएं। सीबीटी का आपको बता दिया है 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स, twenty, twenty five, twenty five marks के चार सेक्शन रहेंगे, चारों सेक्शन का syllabus हो गया हमारा। मेन हमको ये चीज़ कवर करके जानी है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अगर आपका तभी होगा जब आप ये चारों चीज़ें क्वालिफाई कर लेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे है the candidate are advise to carry original document along with self attested photocopies of the same with them at the time of reporting at recruitment centre. At the time of document verification following documents will be physically verified. मतलब कि आपको फिजिकली वेरीफाइड कराना होगा, आपको बताया जाएगा किस टाइम आपको आना है, किस सेंटर पे आना है, वो सारा कुछ जब आपका ये सारे एग्जाम्स हो जाएंगे, सारे टेस्ट हो जाएंगे, उसके बाद आपको एक जो है ईमेल करा जाएगा या मोबाइल नंबर पर आपको मैसेज छोड़ा जाएगा उनकी तरफ से, या फिर आपको जो है वेबसाइट पर बताया जाएगा कि आप कैसे अपना सेंटर देख सकते हैं, recruitment का जो भी है, वहीं से आपको फिर आपको अपने एक ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जितने भी आपने लगाने होने लगाए होंगे एप्लीकेशन के टाइम पे, हालांकि आपको बताया भी जाएगा क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं, वो डॉक्यूमेंट लेकर जाएंगे आप, प्लस आप उनकी फोटो कॉपी अपने खुद से अटैच करके ले जाएंगे। आप दो फोटो कॉपी के सेट बना के ले जाएं तो अच्छा रहेगा, इससे आपका अच्छा आसानी से वेरीफाई हो जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ये फिजिकली आपका होने वाला है सेंटर पे जब आपको बुलाया जाएगा। और matriculation secondary examination certificate to prove age and एजुकेशनल qualification, आपको अपना 10th 12th, जैसे कि आपने 10th से ऊपर वाली पोस्ट के लिए अप्लाई किया जिसमें आपकी 10th qualification है, किसी में 12th qualification भी है, तो आपको उस हिसाब से अपना 10th का सर्टिफिकेट, 12th का सर्टिफिकेट लेके जाना है, एज प्रूफ लेके जाना है। आपकी एज का क्या प्रूफ है कि अभी जो आपकी करंटली एज है वो उसका प्रूफ क्या है कि आपकी एज यही है, क्योंकि आपने अभी तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर देंगे, अभी कोई चेकिंग नहीं होगी, जब डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराएंगे तब एज चेक करी जाएगी। अगर वहाँ पर ऐसा निकलता है कि आप 18 से नीचे होते हैं, 16, 17, 15 के होते हैं, तो वहाँ पर eligibility फॉल्स कर जाएगी, तो आपका यहाँ पे जॉब आपको आसानी से यहाँ पे जो recruitment है वो आपका कैंसिल हो जाएगा। इस तरीके से आप समझ सकते हैं। डोमिसाइल सर्टिफिकेट अगर आप SC/ST में अप्लाई कर रहे हैं, जैसे एज रिलैक्सेशन के लिए मैंने बताया था आपको, तो यहाँ पे आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको या कैटेगरी सर्टिफिकेट लगाना पड़ता है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट होता है आपका स्टेट का रेजिडेंट कि आप वहीं पर रहते हैं। जैसे कि मान लीजिए किसी कैंडिडेट ने हरियाणा के लिए, हरियाणा में crpf के अंदर पोस्ट में अप्लाई किया है, किसी पोस्ट के लिए, सपोज ड्राइवर की पोस्ट के लिए अप्लाई किया है हरियाणा से, तो अब उसको बाद में चल के सर्टिफिकेट ऐसा देना पड़ेगा अपना कि वो हरियाणा में रहता है शुरू से। जैसे कि आधार कार्ड आप देंगे तो जनरली वो जो है आपका ले लिया जाता है, उसी से अप्रूव्ड हो जाता है। अगर आधार कार्ड नहीं है तो पैन कार्ड और बाकी सारी चीज़ें आप जानते ही हैं, वो सब आप दे सकते हैं, जिससे कि आपका वो जो है प्रूफ हो जाए। Certificate from serving defence personnels in the format prescribed in annexure 2, ये उनके लिए है जो पहले से काम कर रहे हैं उस डिपार्टमेंट में crpf के अंदर किसी ना किसी जो अपने पोस्ट पे, जैसे कि एक्स सर्विसमैन भी वही लोग होते हैं। caste certificate मैंने आपको बता दिया, caste certificate देना पड़ जाएगा आपको यहाँ पे। ड्राइविंग लाइसेंस उन कैंडिडेट को देना पड़ेगा जो ड्राइवर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जैसा मैंने आपको बताया अभी, मैंने आपको ये चीज़ ऊपर भी बता दी थी सेम ये वाली। डिटेल्ड medical examination, अब देखिए medical exam किन का होगा। The short listed candidate will be medical medically exam examined examined by the medical officer. Medical officer जो होंगे वो crpf के, वो आपका जो है फिजिकली फिजिकल फिटनेस देखेंगे, मेडिकल फिटनेस देखेंगे, ये सारा कुछ आपका देखा जाएगा। Uniform guidelines for recruitment, medical examination for G O G Os and N G Os in CAPFs and AR issued vide MAH UO number, जैसे कि आपको दे रखा है, ये आपको इतना कुछ डालने की जरूरत नहीं है। मेन आपका यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपका एक medical examination भी यहाँ पे होगा, मेडिकल टेस्ट भी आपका होगा, उनका होगा जो स्टूडेंट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं इसके लिए। तो वो कैसे शॉर्ट लिस्ट करेंगे मैंने आपको बता दिया, वो सारे एग्जाम और उस, उसके बेस पर आपका यहाँ पर देखा जाएगा। सेम इसी तरीके से eye examination, eye sight for CT driver, driver के लिए आप देख सकते हैं आई एग्जामिनेशन भी होगा, आपकी आंखें चेक करी जाएंगी, आंखों, क्योंकि ड्राइवर क्या करता है, गाड़ी चलाता है crpf के अंदर, या फिर यहाँ पे crpf की बात हो रही है तो उसमें आपको क्या याद रखना है भाई, आंखों का जो विजुअलाइजेशन है, मतलब कि वो कितना देख पा रहा है, कितना दूर तक देख पाता है, वो सब उसके लिए बहुत ज़रूरी है। तो the colour perception standard should be C P two as contained in the new medical guidelines issued by government of India from time to time. जैसे समय के साथ जो है government of india बताता रहता है आई साइट के बारे में कि इतना आपका वो होना चाहिए, साइज़ इतना ये होना चाहिए, वो सब, तो उस हिसाब से आपको देख लेना है, आपको उस हिसाब से आपका परफेक्शन होना चाहिए, आप पढ़ पाएँ, कुछ भी देख पाएँ, आपकी आंखों का उतना जो है विजुअल होना चाहिए। इस तरीके से यहाँ पे ड्राइवर की पोस्ट के लिए बात हुई है। सेम इसी तरीके से जिन भी पोस्ट के लिए यहाँ पे जो भी बताया जा रहा है वो आपको ध्यान रखना है। एडमिशन टू द एग्जामिनेशन, तो सिंपल है, आपको रजिस्ट्रेशन करना है, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, एडमिट कार्ड जब आएगा तब आपको डाउनलोड करना है, फाइनली एग्जाम देना है, रिजल्ट आएगा, सिलेक्शन होगा आपका, फिजिकल होगा, फिजिकल में पास हुए तो फिर आपका ट्रेड होगा। इस तरीके से आपका जो है सारा ये एग्जाम होगा। देखिए डॉक्यूमेंट में आपको बता दूं, इनमें से कुछ भी आप लगा सकते हैं, आधार कार्ड, पैन कार्ड, कोई भी एक चीज़ लगानी होगी आपको अपने फॉर्म फिल करते हैं, वही चीज़ यहाँ पे बोली गई है। मोड ऑफ सिलेक्शन का बता दूं आपको, the recruitment process will consist of CBT, PST, PET, tradesman test, document verification and medical examination. Medical examination document verification के आपके बाद होगा, यानी कि फाइनल स्टेज आपका medical examination है। The candidate scoring below mentioned cutoff marks in CBT will be considered eligible for shortlisting to the next stage of recruitment process. मतलब क्या बोला गया है, बोला जा रहा है जो आपको कट ऑफ दी गई है, अगर इसको आप क्वालिफाई कर देते हैं, इससे ऊपर आप ले आते हैं अपने कैटेगरी से के हिसाब से, अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से हैं और आपकी अगर ट्रेडमैन में टेक्निकल और ट्रेडमैन की अलग है कट ऑफ, पायोनीर विंग की अलग है, ये आप नहीं जानते तो आप ऊपर नोटिस के अंदर देख सकते हैं सेम पायोनीर विंग के लिए क्या क्या पोस्ट है और इसके लिए क्या क्या पोस्ट है, उस हिसाब से आपकी syllabus भी अलग है, सारा कुछ वहाँ पे ऊपर दिया हुआ है, इसी नोटिस में आप देख सकते हैं। मेन बात यहाँ पे यह है कि आप अगर UR category में 35% और सेम 30% आपको ट्रेडमैन में लाने पड़ेंगे, ईडब्ल्यूएस में 25% और ओबीसी में भी सेम, ओबीसी यहाँ पे दोनों आएंगे, आ, आपका जो भी आपका बचता है ओबीसी यहाँ पे देख लीजिए, ओबीसी यहाँ पे दोनों आने वाले हैं 25% में। यहाँ पे एक डाउट रहेगा लोगों को कि ओबीसी यहाँ पे कौन सा वाले की बात हो रही है, ये OBC NCL non creamy layer की बात हो रही है, उनको बोला जा रहा है कि 25% आप ले आइए तो आ, आप ट्रेडमैन और टेक्निकल के अंदर तो सीबीटी एग्जाम में तो आप जो है फाइनली क्या आप जो क्वालिफाई हो जाएंगे इस एग्जाम में, शॉर्ट लिस्टेड हो जाएंगे नेक्स्ट स्टेज के स्टेज के लिए, यानी आपके पीएसटी और पीईटी टेस्ट के लिए। सेम इसी तरीके से पायोनीर विंग में भी आपको बताया हुआ है। ऑल अदर कैटेगरी में आपके एससी एसटी आ जाएंगे, पीडब्ल्यूडी पीडब्ल्यूबीडी वाले कैंडिडेट्स जो हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे। अब देखिए टाई केसेस का बता दूं, टाई केसेस ऐसा होता है कि आपके मान लीजिए आपके जो है नंबर सेम आ गए और दूसरे कैंडिडेट के भी नंबर सेम आ गए इसी एग्जाम में, तो ऐसे में क्या होगा कि मैं आपको बता दूं marks in part A of CBT, फिर marks in part of B CBT। जैसे आपको बताऊं सीबीटी जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम आपका होगा ये, इसके अंदर चार सेक्शन आएंगे ए बी सी डी जो है, मतलब चार सेक्शन होंगे आपके, चार अलग अलग टॉपिक्स आएंगे। उसमें आपका पार्ट ए जो होगा उसके मार्क्स जिसके ज़्यादा है उसको पहले कैंडिडेट को रैंक दी जाएगी, मेरिट दी जाएगी, कट ऑफ दी जाएगी, उसको आगे रखा जाएगा, नहीं तो फिर उसके बाद पार्ट बी देखा जाएगा, फिर डेट ऑफ बर्थ देखा जाएगा, फिर ओल्डर कैंडिडेट देखा जाएगा, प्लेस हायर, मतलब कि जो कैंडिडेट पहले जिसका बर्थ हुआ है उसको जो है ऊपर रखा जाएगा। इस तरीके से हो जाएगा टाई केस। टाई केस आप देख लेना, टाई केस में कुछ ऐसा होता नहीं है, बहुत ही कम केस होता है ऐसा कि टाई हो जाए दो स्टूडेंट के बीच में, तो होता भी है तो इस तरीके से वो सॉल्व हो जाता है।
अब देखिए action against candidate found guilty of misconduct. देखिए यहाँ पे कुछ है, आप ये सब देख लेना, ये मेन बात आपके लिए नहीं है। मतलब क्या है, यही बोला गया है कि आपने कोई फॉल्स कंडीशन वहाँ पे देखी गई, जैसे कि आपने एग्जाम छोड़ दिया है, you un uninformed during the exam, मतलब कि आप एग्जाम को बीच में छोड़ के, जैसे आप वॉशरूम के लिए निकले, सपोज मानिए जब एग्जाम चल रहा होता है बीच में आपको वॉशरूम आ जाता है कभी कभार, या आपको टॉयलेट जाना पड़ता है, आपको क्या कहते हैं, आपको हो जाता है कभी कभार गर्मी हो जाती है तो आपको जो है फेस वॉश करने जाना होता है। तो ये सब कारण से आप अगर एग्ज़ाम के बीच में जाते भी हैं और ऐसे टाइम मतलब किसी भी कारण से बीच में एग्ज़ाम छोड़ के चले जाते हैं बिना किसी को बताए, तो ऐसे में क्या होगा, दो साल का आपको जो है एक्शन हो सकता है, आपको सज़ा हो सकती है। वो क्या होगी वो इनके रूल्स के अंदर है, वो आप इतना डिटेल में इसके लिए हमें जाने की जरूरत नहीं है। इस तरीके से आप देख सकते हैं क्या क्या कंडीशन है जो यहाँ पे बताई हुई है कि अगर ऐसा ऐसा कुछ भी होता है तो उस हिसाब से आपके खिलाफ जो एक्शन होंगे वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। फाइनल डिसीजन यहाँ पे बोला गया है, ये फाइनल डिसीजन वो ये पेनल्टी और वो सब कुछ जो आपने अगर कुछ मिस ये बिहेव किया है एग्जाम के दौरान तो उसके हिसाब से कोर्ट के कुछ रूल हैं वो यहाँ पे जो है एक्शन में लिए जाते हैं स्टूडेंट के खिलाफ। तो ये एक्चुअल में आपको ये चीज़ देख लेनी है। तो इस तरीके से हमारा ये सारा कुछ रहेगा। अभी कुछ और जो दो चार पॉइंट है वो मैं प्रोसीजर ऑनलाइन सबमिशन का बता दिया है। पहले आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, जैसे आप देख रहे हैं स्टेप वन रजिस्ट्रेशन होता है और उसके लिए मोबाइल नंबर और वैलिड ईमेल आईडी चाहिए होता है। फिर आपका एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट करना होता है, सारा डिटेल भर के फॉर्मेट सब कुछ सेट करना होता है, आपके साइज़ इमेज का और आपका आधार कार्ड का, हर चीज़ का। इस तरीके से आप उसके बाद देखिए form of certificate for serving defence personnel. अब देखिए जो इस डिफेंस मतलब पहले से इस चीज़ के अंदर होंगे तो उनको यहाँ पे बताना पड़ेगा अपनी चीज़, तो अपने हिसाब से आप अपना ये देख लेंगे। एक्स सर्विसमैन के अंडरटेकिंग है कि वो पहले से अगर किसी डिपार्टमेंट में पहले से हैं, कब अपॉइंटमेंट हुई उनकी, कब वो वहाँ से डिस्चार्ज हो गए, कब उनकी अपॉइंटमेंट वहाँ से हट गई, कब मतलब पहले से मान लीजिए सपोज मानिए आप crpf में पहले से किसी डिपार्टमेंट में काम कर रहे थे और आपको अब इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है इस एग्जाम के लिए, तो आपको अपना एक्स सर्विसमैन में आप जो है इसके अंदर आने वाले हैं। Format of S C S T certificate आप देख सकते हैं, ये फॉर्मेट होगा आपका S C S T certificate का, ऐसा दिखने वाला है आपका S C S T certificate. इसको आपको अप्लाई अगर कर रखा है तो अच्छी बात है, नहीं तो जो है आप अप्लाई भी कर सकते हैं क्योंकि ये आपसे काउंसलिंग के टाइम मांगा जाता है। काउंसलिंग आपकी होती है जब एग्जाम से रिजल्ट आ जाता है, जब आपकी जॉब के लिए काउंसलिंग हो रही होती है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक्चुअल में हो रहा होता है, तो तब आपकी ये चीज़ देखी जाती है। तो इस तरीके से आप देख लेंगे अपने सर्टिफिकेट का सारा कुछ फॉर्मेट और फिल करके अटेस्ट करने वाला जो इशू होता है वो आप सॉल्व कर लेंगे यहाँ से। मेन बात आपको बता दूँ यहाँ पे एक और चीज़, ये देखिए ओबीसी कैंडिडेट के लिए डिक्लेरेशन फॉर्म भरना होता है अगर उनके पास सर्टिफिकेट नहीं होता है बट वो उस कैटेगरी में आते हैं तो उनको ये सर्टिफिकेट लगाना पड़ सकता है। तो इस तरीके से आपका जो है पूरा फॉर्मेट रहेगा इस बार, जो आपके मैंने आपको बताया ट्रेडमैन और टेक्निक टेक्निकल की पोस्ट के लिए, technician sorry technician tech technical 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 post के लिए यहाँ पे मेनली आपको बताया मैंने, जो आपका crpf के अंदर यानी कि सेंट्रल रिजर्व police force के अंदर आपके 9000 से ऊपर वैकेंसी है। इस बार उसका पूरा नोटिफिकेशन आपको बता दिया है, कितनी उसकी एज चाहिए होगी आपको, कितना जो है उसके अंदर eligibility होगी, qualification क्या चाहिए। 10th पास के लिए भी है, 12th पास के लिए भी है, ग्रेजुएशन भी अगर है तो अच्छी बात है, क्योंकि ग्रेजुएशन वाले तो ऑटोमेटिकली 10th पास और 12th पास के लिए अप्लाई कर ही सकते हैं। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर पाएंगे। अब देखिए मेन बात यहाँ पर डाउट ये रहता है हर बार कि हम क्या किसी एक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक स्टूडेंट एक पोस्ट पर अप्लाई कर सकता है, उससे ज़्यादा पोस्ट पर भी अप्लाई कर सकता है, फीस उसकी उस हिसाब से एक्स्ट्रा लगेगी। इस तरीके से आप समझ सकते हैं। मतलब सपोज मानिए टेन प्लस पे आपको पोस्ट पे अप्लाई करना है, अलग-अलग पोस्ट में, मतलब जैसे मान लीजिए 10th प्लस की qualification आपसे मांगी जा रही है, तो आप उसमें अप्लाई करेंगे तो अलग-अलग पोस्ट पे अप्लाई करना चाह रहे हैं जैसे, तो आप कर पाएंगे। उसके लिए अलग-अलग फीस जो आपको देनी पड़ेगी हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ पर पोस्ट पे। मेन बात यहाँ पे एक ये भी है कि मैंने आपको ये भी बताया कि किस किस स्टूडेंट के लिए फ़ीस नहीं लगेगी। जितने भी फीमेल स्टूडेंट्स हैं उनको फ़ीस बिल्कुल नहीं देनी, उनके लिए ज़ीरो फीस है, बिल्कुल उनको फॉर्म फ्री फिल करना होगा, सिंपली अपना qualification देखते हुए, एज लिमिट देखते हुए और सारा कुछ देखते हुए। तो इस तरीके से आपका जो है फॉर्मेट रहेगा। जनरल ई डब्ल्यू एस वाले जो स्टूडेंट है उनको हंड्रेड रुपीज़ फ़ी पे करनी है। हालांकि जब आप ये फॉर्म फिल करते हैं, सिलेक्ट करते हैं अपना एज, एज के बारे में, जब आप अपना caste certificate, कास्ट की डिटेल सिलेक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली फ़ीस उस हिसाब से ही जो है जनरेट करके दी जाती है कि आपको इतनी पे करनी है, नहीं होती तो नहीं करनी होती। तो इस तरीके से आपको देखना होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।